Very very good morning to all of you. तो अब हम अपने डिमांड चैप्टर को कंप्लीट करने के बाद अब हम आ चुके हैं price elasticity of demand में। आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से इसमें बहुत कुछ आपको नया आपको देखने को मिलेगा, वो सारे क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जो कि पीछे आपने अपने एकेडमिक में, आपने इकोनॉमिक्स में नहीं पढ़ा कभी भी, like income elasticity of demand, cross elasticity of demand, इस तरह से बहुत सारे नए नए क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे। और ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी इसलिए हो जाता है क्योंकि इसमें से ही क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आइए, ऐसा नहीं है कि जो पीछे हमने डिमांड पढ़ा उससे नहीं पूछे जाते हैं क्वेश्चन, जो मैंने पढ़ाया आपको लास्ट क्लास में उसमें से भी क्वेश्चंस आपके पास में आएंगे। बात रही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के, तो चलिए मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है वो मैं आपको लिखवा दूंगा और उसके पीडीएफ भी एक बना करके मैं आपको वो अपलोड, अभी इतनी जल्दी नहीं, बट जितना सिलेबस हो गया एटलीस्ट उतने का मैं आपको पीडीएफ आपको जो है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का ऐप पे दे देता हूँ, ठीक है। और कुछ बच्चे जो है, अ, डिमांड कर रहे हैं कि उनको चाहिए, अ, फ्री में, अ, कंटेंट, तो आपको उसके लिए ऐप का लिंक है, ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए, आपको भी वहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको नज़र आ जाएंगे और आपको पीडीएफ आ जाएगा, ठीक है। और क्लासेस अगर आपको देखनी है, उनका सॉल्यूशन देखना है, तो उसके लिए आपको जो है एनरोल्ड होना है। चलिए बात करते हैं price elasticity of demand. तो कुछ टर्म्स यहाँ पर आए हैं। सबसे पहले आपका आया है प्राइस, उसके बाद आपका आया इलास्टिसिटी और उसके बाद आपके पास में है डिमांड। तो सबसे पहले आप समझिएगा कि price elasticity of demand का क्या मतलब होता है। देखिएगा जनरली क्या होता है, price elasticity of demand का मतलब एक एग्जांपल से समझते हैं। इस चैप्टर में ध्यान रखिएगा, अब तक मैंने क्या बताया था आपको कि किसी भी कमोडिटी का जो डिमांड होता है वो ऑलवेज कांस्टेंट नहीं होता, वो उसमें अप्स एंड डाउन आते हैं, वो फ्लक्चुएट होता है। उसके पीछे दो रीज़न मैंने आपको बताए थे कि जो डिमांड में चेंज आता है उसके पीछे दो रीज़न होता है। एक रीज़न होता है यहाँ पर price of given goods, price of given goods मतलब उसकी खुद की कीमत की वजह से उसके डिमांड में अप्स एंड डाउन आते हैं, और एक आपका होता है अदर थिंग्स, एक आपका मैंने बताया अदर थिंग्स। तो यहां पर आप देखेंगे सबसे पहले price elasticity of demand में एक बात आप ध्यान रखिएगा, इसमें आपका अदर थिंग्स का कोई रोल नहीं है इस चैप्टर में। सबसे पहली बात तो समझ लीजिएगा, इस चैप्टर में हम डिमांड में चेंज को ऑब्जर्व करेंगे सिर्फ और सिर्फ उसकी कीमत में चेंज आने की वजह से। तो यहां पर जो डिमांड में जो चेंज आएगा वो उसका रिस्पॉन्सिबल उसका खुद का प्राइस ही होगा। तो हमें बस यहाँ पर यही ऑब्जर्व करना है। तो अदर थिंग का यहाँ पर कोई भी रोल इस चैप्टर में नहीं रहने वाला है। सबसे पहले आप इस चीज़ को क्लियर कर लीजिए। अब सवाल अभी भी एक है, सर ये price elasticity of demand क्या है? तो सबसे पहले आप इस बात को समझिएगा, मैं एक एग्जांपल लेता हूं। मान लीजिए प्राइस जो है वो है दस रुपये और क्वांटिटी डिमांडेड जो है वो है आपके, अ, हंड्रेड यूनिट्स।
आप इस बात को समझते हैं, जो डिमांड, जो क्वांटिटी होती है वो किसी डिफरेंट यूनिट्स में होती है और जो प्राइस है वो रुपीस में एक्सप्रेस होता है। और जैसे ही इसके प्राइस में चेंज आएगा तो आप इसका इम्पैक्ट इसकी डिमांड पर देखेंगे, इसके डिमांड में भी चेंज आएगा। बेसिकली क्या इंपैक्ट देखने को मिल सकता है, प्राइस अगर इंक्रीज होगा तो डिमांड डिक्रीज और प्राइस डिक्रीज होगा तो डिमांड इंक्रीज हो जाएगा। तो आइए वो करके देखते हैं। अब आपके पास में प्राइस मैं इसका जो है वो इंक्रीज कर देता हूँ। मान लीजिए मैं प्राइस इसका जो है वो आपका ट्वेल्व रुपीज़ कर देता हूँ और जो डिमांड है, डिमांड को अब प्राइस इंक्रीज हुआ है तो डिमांड तो कम होगा, इसमें तो कोई डाउट नहीं है, तो डिमांड को मैं सिक्सटी यूनिट कर देता हूँ। ठीक है, तो आप यहाँ पर इस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं कि प्राइस में चेंज आने की वजह से डिमांड में चेंज आ रहा है और ये इन्वर्सली रिलेटेड होंगे दूसरे से because of law of demand. ठीक है, अब मैं कंपेयर कैसे करूँ कि जो प्राइस में चेंज ज़्यादा है या डिमांड में चेंज ज़्यादा है, जरा बताइए आप, किसमें चेंज ज़्यादा आ रहा है, प्राइस में ज़्यादा चेंज आ रहा है या डिमांड में ज़्यादा चेंज आ रहा है? ये कंपेयर करना पॉसिबल नहीं है। ये इसलिए पॉसिबल नहीं है क्योंकि प्राइस जो है वो रुपीस में है और डिमांड जो है वो क्वांटिटी जो है आपका वो यूनिट्स में है। क्लियर है जी, समझे? तो इन दोनों के जो यूनिट्स हैं वो डिफरेंट हैं, इसलिए आप इनको आपस में कंपेयर नहीं कर सकते हो कि ज़्यादा चेंज किस में आया है, कम चेंज किसमें आया है। बेसिकली चेंज अगर आप देखोगे तो यहाँ आपको दो का चेंज, यहाँ आप देखोगे तो चेंज आपके पास में क्या है, चालीस का चेंज, बट इनका आपस में कोई कंपैरिजन नहीं है क्योंकि दोनों डिफरेंट डिफरेंट यूनिट्स हैं। इसलिए मैं यहाँ पर यह जानने की कोशिश करूँगा कि प्राइस में जो चेंज आया खुद में ही कितने परसेंट का चेंज आया, प्राइस खुद में ही कितना चेंज हो गया है, मैं ये ऑब्जर्व करूँगा। क्लियर है जी? तो यहाँ पर मैं निकालता हूँ क्या, मैं प्राइस में चेंज आप देखोगे तो रुपीस के फॉर्म में तो दो रुपए है, बट परसेंटेज के फॉर्म में आपको देखना है कि खुद में ही कितना, खुद का ही कितना शेयर, खुद का ही कितना हिस्सा उसका उसमें चेंज आया है। तो यहाँ पर आप मैं निकालूँगा क्या, मैं यहाँ पर प्राइस के चेंज को ऑब्जर्व करूँगा, percentage, percentage change in price. देखिए आप हमेशा ध्यान रखना परसेंटेज किस चीज़ का निकाल रहे हो, परसेंटेज आप किस चीज़ का निकाल रहे हैं, परसेंटेज आप निकाल रहे हैं चेंज इन प्राइस का, समझे? तो जिस चीज़ का परसेंटेज हम निकालते हैं ना उसको नोमिनेटर में रखते हैं। तो चेंज इन प्राइस का परसेंटेज निकाल रहे हैं तो चेंज इन प्राइस को, चेंज को हम बोलते हैं डेल्टा, इसको नोमिनेटर में रखेंगे। और आपका ये चेंज किसमें आया, ओरिजिनल प्राइस में चेंज आया, तो ओरिजिनल प्राइस का नाम क्या है, पी। और आप इंटू हंड्रेड कर देंगे ना तो आपको पता लग जाएगा प्राइस में कितने परसेंट का चेंज आया है। ठीक है, क्लियर है? तो यहाँ पर आप एग्जाम्पल लेते हैं, मान लीजिए मेरे पास में हज़ार रुपये इनकम है, ये मेरी आमदनी है और मैंने इसमें से एक्सपेंस कर दिया छः सौ रुपये, तो आप बताइए मैंने इसमें से चलिए एक्सपेंस कर दिया पाँच सौ रुपये, तो कितना परसेंट मैंने एक्सपेंस कर दिया? तो आपको साफ साफ नज़र आ रहा है कि सर आपने पाँच परसेंट इसका खर्च कर दिया। तो आप इस चीज़ को ऐसे भी निकाल सकते थे ना, परसेंटेज किसका निकालना है, परसेंटेज निकालना है एक्सपेंस का। तो आप क्या करो, कर रहे हो, परसेंटेज एक्सपेंस का निकालना है तो एक्सपेंस को आप पकड़ रहे हो नोमिनेटर में और आपके इनकम पर कैलकुलेट कर रहे हो और इंटू हंड्रेड करेंगे तो क्या आपका पचास परसेंट आएगा या नहीं आएगा? आएगा। तो यही तरीका होता है परसेंटेज निकालने का। आपके कॉलेज में कितने परसेंट मार्क्स बने, क्लियर है मेरी बात समझे? तो यही एक तरीका होता है, जितने मार्क्स आए हैं मार्क्स का परसेंटेज निकालना है तो ऊपर और जिससे कंपेयर कर रहे हो वो नीचे। तो इसी तरीके से परसेंटेज चेंज इन प्राइस निकालेंगे, ये जानने के लिए कि प्राइस में खुद में कितना चेंज आया है। अब आपके पास है delta P by P into hundred और डेल्टा पी क्या होता है, चेंज इन प्राइस को रिप्रेजेंट करेगा। तो आप कैसे चेंज करना चाहेंगे, आप क्या देखिए ये तो आपका पी है और आपका ये क्यू है। नए वाले प्राइस को हम क्या बोलते हैं, पी वन बोलते हैं। नए वाले प्राइस को, नए वाले को आप क्या नाम दे दोगे, नए वाले को नाम आप पी वन दे दो और नए वाले क्वांटिटी का नाम आप क्यू वन दे दो और ओरिजिनल वाला पी और क्यू। ठीक है, अब बताइए आप कैसे माइनस करना चाहेंगे, आप ओरिजिनल में से न्यू या न्यू में से ओरिजिनल माइनस करेंगे? आप किसी में से भी माइनस कर लीजिए, आपका कोई इन दोनों में से कोई एक तो नेगेटिव आएगा। चलिए मैं करता हूँ यहाँ पर। आप कह रहे हैं सर आप एक काम कीजिए पी वन में से पी माइनस कर दीजिए, तो ठीक है जी, डेल्टा पी निकाल रहा हूँ मैं, बारह में से मैंने दस माइनस कर दिया तो क्या आया, दो रुपये मेरे पास में चेंज इन प्राइस आया। तो अब मैं यहाँ पर निकाल सकता हूँ परसेंटेज चेंज इन प्राइस। तो परसेंटेज चेंज इन, बस अभी आप देखते रहिए, अभी समझते रहिए, मैं एक एक चीज़ क्लियर कर दूंगा, एक एक मतलब इसका बता दूंगा, बस आप देखते रहिए क्या चल रहा है, बस उसको नोटिस कीजिए। तो परसेंटेज चेंज इन प्राइस अगर आप निकाल रहे हैं तो क्या चाहिए, डेल्टा पी जो कि दो है, ओरिजिनल प्राइस मेरे पास में दस और इंटू हंड्रेड, तो मेरे पास में कितना आया ये, मेरे पास में जो है क्लियर है, मेरे पास में ये आया है बीस परसेंट। क्लियर है जी। अब मैं इसी तरीके से निकाल सकता हूँ परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी। तो परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी निकालेंगे अगर हम, तो percentage change in percentage change in quantity अगर हम निकालते हैं तो कैसे निकालेंगे, change in quantity divided by quantity और मल्टीप्लाई बाय क्या होगा, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड होगा। ठीक है, क्लियर है। वो आपका चेंज इन क्वांटिटी कैसे निकालोगे डियर, तो चेंज इन क्वांटिटी आप कैसे निकालेंगे देखिएगा। पहले आपने क्या करा था, नए में से पुराने वाले को माइनस करा था, तो अब आपको वो ऑर्डर चेंज नहीं कर सकते, अब आपको नए में से पुराने वाला माइनस करना पड़ेगा यहाँ पर भी। तो आप यहाँ पे माइनस करोगे क्या, P one minus, sorry Q one minus Q, तो इस तरीके से डेल्टा क्यू आपका क्या आया, माइनस फोर्टी आ जाएगा, क्योंकि आपके पास में साठ में से आप सौ माइनस करोगे तो माइनस फोर्टी आ जाएगा। ठीक है, क्लियर है, समझे। अब आप क्या निकाल रहे हैं, percentage change in, percentage change in quantity equals to क्या फॉर्मूला है, डेल्टा क्यू जो चेंज आया आपके पास में वो आया चार सौ अपॉन ओरिजिनल क्वांटिटी, सॉरी चालीस का चेंज आया ना आपका, क्या आपके पास में चालीस और ओरिजिनल क्वांटिटी क्या आपका सौ और इनटू क्या आएगा आपका, इनटू आपका हंड्रेड आएगा। तो आपके कितने परसेंट का चेंज आया, percentage change in quantity equals to minus का कितना आया आपके पास में, माइनस का आपके पास में चालीस परसेंट आया। ये बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है, कोई डाउट बताइए जरा। ये चीज़ें आपको क्लियर हुई, परसेंटेज चेंज इन क्वांटिटी कितना चेंज आया, माइनस चालीस परसेंट चेंज आया। अब आप एक चीज़ कंपेयर करो, ध्यान से देखो इस चीज़ को, बताइए प्राइस में खुद में कितना चेंज आया। एक बात तो आप जानते हैं प्राइस में चेंज आएगा तो इसके रिस्पेक्ट में डिमांड में चेंज देखने को मिलेगा, पर बताइए प्राइस में खुद में अपने आप में खुद का उसमें कितना परिवर्तन देखने को मिला। प्राइस में बीस परसेंट का चेंज देखने को मिला। रिस्पेक्ट में डिमांड में चेंज आया तो डिमांड में चेंज आया तो इसको इसका विद रिस्पेक्ट इसका फोर्टी परसेंट का डिमांड में चेंज देखने को मिला प्राइस के रिस्पेक्ट में। तो ज़्यादा चेंज किसमें देखने को मिल रहा है, प्राइस में जो चेंज आया उसके बाद ही तो डिमांड में चेंज आया ना। तो बताइए ज़्यादा चेंज देखने को किसमें मिल रहा है, डिमांड में। दोनों को कंपेयर करोगे, प्राइस में खुद में जो परिवर्तन आया और डिमांड में भी जो खुद में जो चेंज आया, वो चेंजेस की अगर मैं बात करूं तो कंपेयर करो, दोनों में ज़्यादा चेंज किसमें दिख रहा है आपको, आपको दोनों में ज़्यादा चेंज डिमांड में दिख रहा है। और डिमांड में कितने ज़्यादा चेंज दिख रहा है, तो आपको सर डिमांड में टू टाइम्स चेंज आया विद रिस्पेक्ट टू प्राइस। ये जो टू टाइम्स आप कह रहे हो ना, ये जो टू टाइम्स आप कह रहे हो, इसी को हम क्या बोलते हैं, इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड कहते हैं। इसी टू टाइम्स को हम क्या कहते हैं, इसी टू टाइम्स को हम कहते हैं price elasticity of, price elasticity of demand कहते हैं। ये बात आपको समझ में पहले आई, क्लियर है। और यहां पर आपके पास में क्या होगा, ये माइनस का साइन तो आपका ऑलवेज आएगा, हमेशा आएगा, चाहे आप कैसे भी माइनस कर लो। अगर आप न्यू में से पुराना माइनस करें, पुराने में से अगर नया माइनस करते तो प्राइस नेगेटिव आता, तो परसेंट, तो हमेशा आपका जो है रिजल्ट आपका नेगेटिव आएगा ही आएगा। उसके पीछे रीजन ये है कि प्राइस और डिमांड में इन्वर्स रिलेशन होता है। अब आप बताएंगे सर इस माइनस टू का मतलब क्या है। खैर माइनस तो अगर मैं ईडी की बात कर रहा हूं यहां पर, अगर आप देखें बात अगर हम ईडी की करें इस केस में, तो ईडी इक्वल्स टू क्या आया, माइनस टू। माइनस क्या बताता है, माइनस बताता है there are inverse relationship between price and demand. और ये टू क्या बताता है, टू ये बताता है कि प्राइस में जो भी चेंज आएगा उसके रिस्पेक्ट में डिमांड में उसका दुगना चेंज देखने को मिलेगा। तो आपको ये ध्यान रखिएगा, अगर दस परसेंट प्राइस बढ़ा देंगे अगर आप, तो बीस परसेंट डिमांड कम हो जाएगी। पाँच परसेंट प्राइस बढ़ाएंगे तो जो डिमांड हो रही है आज आपके प्रोडक्ट की, ये दस परसेंट कम हो जाएगी। अगर आप बीस परसेंट प्राइस डाउन कर देंगे, कम कर देंगे बीस परसेंट प्राइस, तो जो आज आपके प्रोडक्ट की डिमांड हो रही है ये चालीस परसेंट जंप कर जाएगी। तो ये बताता है इलास-, price elasticity of demand कि प्राइस में चेंज कितना चेंज करें या कितना चेंज करने से इसका इंपैक्ट डिमांड पर कितना देखने को मिलेगा। इस बात का पता चलता है हमें किससे, इस बात का पता चलता है हमें price elasticity of demand से। ये बात आपको समझ में आई या नहीं आई बताइए जरा, हाँ और ना में जल्दी से कमेंट कर करके अपना आंसर करें, बताएं जल्दी। और बच्चे लाइव जोड़ा करो, लाइव क्लासेस का अपना एक अलग ही मजा है। क्लियर है जी? कोई डाउट है तो प्लीज बताइए। डन, समझ में आ गया आपको price elasticity of demand. अब बात करते हैं इलास्टिसिटी क्या होता है। देखिएगा, बात मैं अगर इलास्टिसिटी की ही कर रहा हूं, इलास्टिसिटी बेसिकली जो है ना, इसको दो पार्ट्स में इसको डिवाइड कर दिया इलास्टिसिटी को, ठीक है। दो पार्ट्स कौन कौन से मैं डिवाइड करा है, जो, जो मेनली मैं बता रहा हूं आपको इलास्टिसिटी को कुछ पार्ट्स में डिवाइड करा है इलास्टिसिटी को, वो मैं आपको बता देता हूं। फिलहाल अभी आप दो बार समझिएगा, दो का मतलब समझिएगा आप क्या होता है। एक तो ये है आपका, एक होता है इलास्टिसिटी, दो चीजें होती हैं, ठीक है। एक होता है इलास्टिसिटी और एक होता है इनइलास्टिक। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब इलास्टिसिटी का मतलब क्या होता है, जब डिमांड आपका ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है ना डिमांड, इसको हम इलास्टिसिटी कहते हैं। मेरी बात समझे, क्लियर है? जब डिमांड ज़्यादा चेंजेस होता है तो इसे हम क्या बोलते हैं, इलास्टिसिटी कहते हैं। और इनइलास्टिक का मतलब होता है कम चेंज है। ये कुछ मेरा कहने का, मेरा इससे समझने की कोशिश कीजिएगा। इलास्टिसिटी का मतलब होता है जब ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है ना तो उसे हम इलास्टिसिटी कहते हैं, और जब कम फ्लेक्सिबिलिटी देखने को मिलती है उसको हम, या फिर लेस इलास्टिक देखने को मिलता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, इनइलास्टिक। तो इसको हम ये भी कहते हैं लेस इलास्टिक। अब आप कहोगे सर डिमांड में, डिमांड का भी अपना नेचर होता है, कुछ प्रोडक्ट ऐसे होते हैं जिसकी डिमांड ज़्यादा फ्लक्चुएट रहती है, क्लियर है, और कुछ प्रोडक्ट ऐसे रहते हैं जिसकी डिमांड में कोई खास परिवर्तन देखने को नहीं मिलता है। जैसे कि अगर आप देखेंगे वेजिटेबल वगैरह आप देखेंगे तो प्राइस में चेंज आता है तो डिमांड कोई खास इसमें चेंज नहीं आता है, क्योंकि लोगों के लिए नेसेसरी चीज़ है तो लोग तो भैया इसको लेंगे ही लेंगे। तो ऐसे गुड्स की जो है डिमांड कम फ्लेक्सिबिलिटी देखने को मिलती है। और ऐसा भी नहीं सस्ता हो जाएगा तो लोग का डाइट डबल हो जाएगा, ये भी नहीं होता है। तो इसकी डिमांड प्राइस कम होने से कोई खास बढ़ता भी नहीं है, प्राइस बढ़ने से कोई खास कम भी नहीं होता है, तो कम चेंज आ रहा है। तो ऐसे प्रोडक्ट का जो नेचर है वो इनइलास्टिक होता है, और जिसका डिमांड ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है उसका नेचर इलास्टिक होता है। इसको भी हम समझेंगे डिटेल में, फिलहाल आप समझिएगा इलास्टिक क्या होता है, इनइलास्टिक क्या होता है। अब हमें पता कैसे लगेगा कि डिमांड इलास्टिक है इनइलास्टिक है? दो चीज़ों में चेंज आ रहे हैं, ठीक है। आपके पास में एक परसेंटेज चेंज इन प्राइस है, ठीक है, और एक आपका परसेंटेज चेंज इन, दो चीजें हैं ना आपके पास में, एक क्या है परसेंटेज। सबसे पहले आप ईडी निकाल सकते हो, ये बताइए जरा ईडी का क्या फॉर्मूला बताया मैंने भी आपको। ईडी में क्या करा कि ईडी का मतलब क्या है कि डिमांड में प्राइस के रिस्पेक्ट में कितने टाइम्स चेंज आ रहा है। डिमांड में जो परसेंटेज चेंज आया है और जो प्राइस में परसेंटेज चेंज आया है, इसके रिस्पेक्ट में डिमांड में कितने टाइम्स परसेंटेज चेंज आया, यही तो है। तो आप ऑब्जर्व किस पे कर रहे हो, डिमांड में ना, नोटिस डिमांड में चेंज को करना है ना, डिमांड में चेंज को नोटिस करना है, तो इसलिए आप यहां पर ये कर सकते हैं क्या, percentage change in quantity demanded, percentage change in quantity demanded, और कि क्वांटिटी डिमांड में कितना चेंज आया, और क्या करेंगे आप, divided by, divided by percentage, divided by percentage change in, क्या करेंगे आप, प्राइस। अब यहां पर आप देखेंगे, और आपको पता है रिजल्ट आपका ऑलवेज नेगेटिव आएगा, तो इसलिए फॉर्मूले में ही आप नेगेटिव निशान डाल दो ताकि वो नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाए, और फाइनली आपका फोकस रिजल्ट पे रहे ना कि रिलेशन पे रहे। रिलेशन तो ऑलरेडी नोन है कि भैया वो नेगेटिव होता है। तो हाँ जी, अब आप देखेंगे percentage change in quantity demanded divided by percentage change in price. जैसे पिछले सवाल में आपने क्या करा, यही तो करा आपने।
क्या कराया आपने? देखो कैसे पता लगा, परसेंटेज चेंज इन डिमांड कितना आया आपका 40%, अब परसेंटेज चेंज इन प्राइस कितना हुआ था 20%। तो इसका मतलब है प्राइस में जो भी चेंज करोगे उसका डिमांड पर आपका दुगना असर देखने को मिलेगा। प्राइस में जितना परसेंट चेंज करोगे डिमांड उसका उतने परसेंट, उससे दुगना परसेंट डिमांड में चेंज देखने को मिलेगा डिमांड के अंदर। तो ये डिमांड को ऊपर रखा और प्राइस को नीचे रखा ना, इसलिए हमारा फार्मूला क्या बना इसका, ऐसा बना। ठीक है जी, तो पहला फार्मूला समझ में आ गया। फार्मूला नंबर ये क्या हो गया मेरे पास में, 1 हो गया। ठीक है, अब बात कर रहा हूं मैं इसी चीज़ के, इसको और एक्सप्लेन कर देता हूं। एक बार बताइए जरा, percentage change in quantity demanded कैसे निकालते हो आप? Percentage change in quantity demanded आप कैसे निकालते हो? सिंपल, क्या delta Q change in quantity divided by original quantity और मल्टीप्लाई बाय क्या करोगे आप, 100 करोगे। ठीक है जी, और इसी तरीके से यहाँ पर percentage change in price, percentage change in price आप कैसे निकालेंगे? आप delta P by P into hundred करेंगे। ठीक है, और आपको अगर ईडी निकालना है तो ईडी अगर आप निकालते हैं तो ईडी के लिए क्या फार्मूला आपके पास में हो गया, minus percentage change in quantity demanded, जो कि क्या है आपका delta Q by Q into hundred, और परसेंटेज चेंज इन प्राइस क्या हो गया, delta P by P into into hundred. Hundred से आपका हंड्रेड कट गया। ठीक है, क्या बचा आपका, डेल्टा क्यू बाय क्यू ये into P by delta P. Finally क्या बचा आपका, delta Q by delta P into P by Q. तो ये इस तरीके से ईडी का आपके पास में यहाँ पर अगर आप इसको को सॉल्व करेंगे तो आपके पास पे एक फार्मूला ये आ गया। तो कुल मिलाकर के आप यहाँ पर समझिएगा कि कभी भी इलास्टिसिटी का मतलब क्या है, पहले आप इस बात को समझिए। इलास्टिसिटी का मतलब सिंपल सा ये मतलब है price elasticity of demand का कि भैया प्राइस में जितने परसेंट चेंज करेंगे इसका डिमांड में कितना इंपैक्ट देखने को मिलेगा, कितने गुणा कितने टाइम्स प्राइस के रिस्पेक्ट में प्राइस का कितने टाइम्स रिजल्ट देखने को मिलेगा, उसको हम price elasticity of demand कहते हैं। तो पहला क्वेश्चन ही हमारा ये है, what is the price elasticity of demand, discuss the determinants of price elasticity of demand. ठीक है, हाँ जी, यहाँ पर कुछ डाउट्स है शुभम के। हाँ जी शुभम पूछो। देखिए, हाँ पूछो शुभम।
सर ये जो इलेक्ट्रॉन है ये फॉर्मूला है नेगेटिव क्यों आ रहा है? पॉजिटिव भी आ सकता है क्या वो?
नहीं, कभी भी आपका आंसर पॉजिटिव नहीं आएगा, आपका जब भी रिजल्ट आएगा वो नेगेटिव ही आएगा, ठीक है।
अच्छा, तो फिर नेगेटिव को नेगेटिव को रिलेट करेंगे तो पॉजिटिव हो जाएगा।
हाँ, नेगेटिव आंसर क्यों आएगा पहले उसको समझ लीजिएगा। रिजल्ट नेगेटिव आने के पीछे ये रीजन है कि प्राइस और डिमांड में इनवर्स रिलेशन होता है। मैं बेसिकली ऑब्जर्व क्या करूंगा, मैं ऑब्जर्व ये करूंगा, अगर देखिए माइनस टू ई डी आए तो इसका मतलब ये है कि भैया आपका माइनस को छोड़िए, आप इससे आप ऑब्जर्व कर सकते हैं प्राइस में जितना चेंज आएगा डिमांड में उसका ट्वाइस चेंज आएगा, हमें इसको ऑब्जर्व करना है, ठीक है। माइनस टू का चेंज नहीं आएगा, ट्वाइस चेंज आएगा। माइनस सिर्फ और सिर्फ रिलेशन को बता रहा है, इसलिए जब हम अपना रिजल्ट निकालेंगे तो बस हमें टू से लेना देना होगा। तो फॉर्मूले में मैं ऑलरेडी माइनस का साइन लगा रहा हूं ताकि वो माइनस एलिमिनेट हो जाए, आपका फोकस रिजल्ट पे हो।
ठीक है सर।
हाँ जी, ठीक है। अब आप यहां देखेंगे what is the price elasticity of demand, ये बताना है आपको। Discuss the determinants of price elasticity of demand, discuss the factor affecting the price elasticity of demand, explain the percentage method of price elasticity of demand and explain the degree also. ये तीनों जो अभी मैं आपको बता रहा था ना, ये तीनों एक ही सवाल है। जो भी मैंने अभी आपको बताया है वो तीनों के तीनों क्या है आपके, तीनों आपके एक ही प्रकार के आपके सवाल हैं। Elasticity of demand, price elasticity of demand refer to the percentage change in demand. क्या बताता है? Percentage change in demand for a commodity with respect to percentage change in the price, कि भैया डिमांड में कितना चेंज आया विद रिस्पेक्ट टू, ये देखिए फॉर्मूला नंबर आप वन देख रहे हैं ना, ये आपका सबसे पहले, ठीक है, क्लियर है। और उस तरीके से आपके पास में कुछ स्टेप्स बता दिए हैं, लेकिन एक और फॉर्मूला इसका है, उसका भी ध्यान रखेंगे आप, ईडी का जो अभी हमने बनाया है, क्या, delta Q by delta P और इंटू पी बाय क्यू। तो बेसिकली कितने फॉर्मूले हो गए इसमें, इसमें आपके दो फॉर्मूला हो गया price elasticity of demand का, ठीक है जी। अब सब समझाएंगे, परफेक्ट इलास्टिसिटी, परफेक्ट इनइलास्टिक, सब कुछ पे आएंगे वापस, क्योंकि डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी में है वो। अब वही चीज़ मैं आपको दोबारा यहाँ पर कह रहा था, जो कि फॉर्मूला नंबर क्या बन के आया आपके सामने, ये टू बन करके ये वाला सेगमेंट आपका आया है, ठीक है जी, क्लियर है। इसे हम price elasticity of demand कहते हैं। अब सवाल यह है कि degree of price elasticity of demand, तो degree of price elasticity of demand में सबसे पहले डिग्री क्या है, परफेक्ट इलास्टिक, ठीक है। परफेक्ट इलास्टिक का मतलब, एक तो कि इलास्टिक का तो मतलब होता है फ्लेक्सिबल होना, ज्यादा फ्लेक्सिबल होना, और परफेक्ट नाम ऊपर से इसके आगे लग जाए तो मतलब समझ जाइएगा कि फिर बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट होना, मतलब डिमांड, मांग का व्यवहार कुछ इस प्रकार का है कि प्राइस में मामूली सा भी चेंज आ जाए तो मांग हल्का सा प्राइस बढ़ जाए तो डिमांड लगभग लगभग आपका खत्म ही हो जाएगी, बहुत कम हो जाएगी। और प्राइस हल्का सा कम हो डिमांड एकदम आसमान छू देगी। या फिर प्राइस में चेंज अगर ना भी होना इतना सेंसिटिव होता है, तब भी डिमांड अपने आप फ्लैक्चुएट होती रहती है, ठीक है ना, क्लियर है। तो उसको हम क्या बोलते हैं, परफेक्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड। मेरी बात समझे, क्लियर है। इलास्टिक का मतलब ही क्या होता है, फ्लेक्सिबिलिटी का होना। परफेक्ट मतलब बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी का होना। अब इस केस में मैं एक बात आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं, जरा समझिएगा कि इसमें जो है चेंज इन, आप सबसे पहले एक बात समझिए, मैथ्स का कुछ बेसिक से आप रूल समझिएगा, उसके बाद हम बात करेंगे आगे। कुछ बेसिक फंडा समझ आइए यहाँ पर। पहले मैं आपको थोड़ी सी गणित पढ़ा देता हूँ। मैथ्स जब भी हम करते हैं तो बात, जब भी हम फ्रैक्शन की बात करते हैं तो फ्रैक्शन में होता है नोमिनेटर और डिनोमिनेटर। पहली बात आप समझिए, पॉइंट नंबर वन, जब नोमिनेटर और डिनोमिनेटर इक्वल होता है तो रिजल्ट क्या आता है, वन, बिल्कुल सही, ठीक है। दूसरी बात, जब नोमिनेटर इक्वल्स टू जीरो हो जाता है तो रिजल्ट क्या हो जाता है, जीरो। तीसरी बात, जब आपके पास में डिनोमिनेटर आपका जीरो होता है तो रिजल्ट क्या हो जाता है आपका, नॉट डिफाइंड। मेरी बात समझे, क्लियर है। नोमिनेटर जीरो का मतलब क्या हुआ, जीरो सम अपॉन में कुछ डिनोमिनेटर इक्वल्स टू रिजल्ट क्या आएगा, जीरो। और जब आपका डिनोमिनेटर ही जीरो हो जाए, means numerator divided by zero, तो आपका आंसर क्या आता है, नॉट डिफाइंड आता है। चौथी बात, जब आपका नोमिनेटर आपका ग्रेटर होता है डिनोमिनेटर से, तो इस केस में आपका जो आंसर है, जो आपका रिजल्ट है, जो आंसर है वो क्या होता है, आपका आंसर आपको जो है एक से बड़ा देखने को मिलेगा। और पांचवी बात, जब आपका नोमिनेटर छोटा होता है डिनोमिनेटर से, क्लियर है, तो यहाँ पर आपके पास में जो आपका आंसर है, जो भी रिजल्ट आएगा वो एक से कम देखने को मिलेगा। यहाँ नोमिनेटर में कौन बैठा रहता है, नोमिनेटर में होता है परसेंटेज चेंज, आपके फॉर्मूले के percentage change in quantity demanded, quantity demand, ठीक है। और आपका डिनोमिनेटर को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, परसेंटेज चेंज इन प्राइस, ठीक है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में। तो इस बात का आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि कब रिजल्ट्स क्या आने वाला है। अब मैं परफेक्ट आपको बात कर रहा हूं, perfect elasticity of demand. Perfect elasticity of demand उस टाइप की गुड्स होती हैं जिसकी बिल्कुल क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल हो, मतलब परफेक्ट सब्स्टिट्यूट अवेलेबल हो। जैसे बिस्लरी की पानी की बॉटल और किलने की पानी की बॉटल, यहां पर टेस्ट में भी कोई खास फर्क नजर आपको नहीं देखने को मिलेगा, सब कुछ सेम, रेट, वेट, आपको टेस्ट सब सेम मिलेगा। ये परफेक्ट सब्स्टिट्यूट हो गई हैं एक दूसरे के।
तो बिस्लरी की पानी की बॉटल के प्राइस पे भले ही कोई चेंज ना आए, प्राइस उतना ही है, तब भी इसकी डिमांड फ्लक्चुएट होती रहेगी, क्योंकि इसके जो बिल्कुल बिल्कुल क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है मार्केट में वो थोड़ा सस्ता हुआ तो लोग इसकी डिमांड को अपने आप ही छोड़ देंगे। पेप्सी और कोक एग्जाम्पल हो गया। तो ऐसे गुड्स की अगर मैं बात करूँ, खासकर पानी की बॉटल की मैं बात करूँ, तो इसका डिमांड बहुत फ्लेक्सिबल नेचर का होता है। तो मैं यहाँ पर अगर बात करता हूँ कि परसेंटेज, मतलब अगर प्राइस, अगर मैं एक एग्जांपल लेकर समझाता हूँ पहले, प्राइस एंड क्वांटिटी, प्राइस दस रुपये है और क्वांटिटी हंड्रेड बॉटल की है बिस्लरी की। अब प्राइस में कोई चेंज नहीं आया तब भी इसकी डिमांड क्या होगी, डिमांड इसकी बढ़ गई है, क्योंकि भैया कितने महँगा हो गया है तो लोग क्या कर रहे हैं, इसको खरीद रहे हैं। खैर मैं परफेक्ट इलास्टिसिटी वही होता है जो कि बिल्कुल क्लोज सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है। अब अगर मैं बात करूं परसेंटेज चेंज इन प्राइस की, अगर मैं बात करता हूं तो क्या निकालोगे, change in price zero divided by original price multiply by hundred, तो क्या आएगा आपका जीरो परसेंट आया चेंज। अब परसेंटेज चेंज इन डिमांड, कुछ निकालने का फायदा नहीं है डिमांड को, है ना। तो डिमांड आपका बीस बटा सौ गुणा सौ और आपके पास में कितना है बीस परसेंट, क्योंकि अगर आप जब यहाँ पर ईडी निकालने जाओगे, जब आप ईडी निकालने के लिए जाएंगे तो चलिए माइनस का फार्मूला लगाएंगे। परसेंटेज इन डिमांड आपका क्या है, आपका ट्वेंटी है और परसेंट प्राइस क्या जीरो है। तो आपको पता है परफेक्ट इलास्टिसिटी में प्राइस में चेंज नहीं आने के बिना भी बावजूद भी डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है। तो चेंज नहीं आया तो आपका जब डिनोमिनेटर में जीरो आ जाए तो रिजल्ट क्या आएगा, नॉट डिफाइंड। तो यहाँ पर ईडी की वैल्यू क्या होती है, इन्फिनिटी होती है ईडी की वैल्यू, ठीक है। और डायग्राम इसका कैसा बनता है, डायग्राम की भी अगर मैं बात करता हूँ तो वो ज़रा समझिएगा। ये डायग्राम बताने की कोशिश करेगा आपको, मैं थोड़ा बना के दिखा देता हूँ, नहीं तो ऐसे बच्चे को बनाना नहीं आता है, याद भी नहीं रहता है। देखिएगा, एक डिमांड कर्व बना रहा हूँ मैं परफेक्ट इलास्टिसिटी का, ये डिग्री ऑफ इलास्टिसिटी है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको कुछ इस तरीके का ये ओरिजिन है, ये आपका एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है, और ये आपका प्राइस है और ये आपका डिमांड कर्व है। और यहाँ पर हम प्राइस को शो करेंगे क्योंकि डिमांड कर्व है, और नीचे आपकी क्वांटिटी को शो करेंगे। तो ये बता रहा है इस बात को लेकर के कि भैया प्राइस आपके पास में क्या है कि प्राइस जीरो प्राइस पर ही, मतलब कि आपके पास में प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा, उसी प्राइस पे क्वांटिटी जीरो भी हो सकती है, उसी प्राइस पे क्वांटिटी आपकी बढ़ भी सकती है, आपकी क्वांटिटी कम भी हो सकती है। प्राइस में चेंज आए बिना क्वांटिटी जो है उसमें चेंज आ सकता है। इसी को हम क्या बोलते हैं, परफेक्ट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड बोलते हैं। ठीक है जी, क्लियर है। अब अगले डिग्री की मैं बात करता हूं यहाँ पर, तो नेक्स्ट डिग्री क्या है हमारे पास में, परफेक्ट इलास्टिक डिमांड, जो कि मैंने एक टेबल से समझा दिया आपको कि प्राइस में कोई चेंज नहीं आ रहा है, तो इस बात को हम अच्छे से समझ चुके हैं। आगे perfect inelastic of demand, perfect inelastic, पहले आप मुझे बताइए इनइलास्टिक का मतलब क्या है। बात किसकी कर रहा हूं मैं, बात कर रहे हैं हम परफेक्ट इनइलास्टिक की। तो मुझे पहले एक बार बताइए परफेक्ट इनइलास्टिक का मतलब क्या होता है। इनइलास्टिक का मतलब तो होता है कि चेंज का ना होना, और जब परफेक्ट वर्ड लग गया तो इसका मतलब हो गया चेंज का बिल्कुल ना होना। मेरी बात समझे, डिमांड के अंदर चेंजेस का ना होना, तो मतलब डिमांड यहाँ परफेक्ट इनइलास्टिक है, तो डिमांड के अंदर जो चेंजेस है वो नहीं होंगे, भले ही प्राइस में कितना भी आप चेंज कर लो। कुछ एग्जाम्पल की अगर आप बात करते हैं तो चलिए, आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे पॉसिबल है, तो आप जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप ले लीजिए सॉल्ट, आप ले लीजिए मेडिसिन, ये कुछ एग्जाम्पल है, ठीक है ना, सॉल्ट एंड मेडिसिन, ये कुछ एग्जाम्पल ले लीजिए आप। तो इस केस में क्या होता है, मैं नमक की बात करता हूँ, अगर नमक महंगा हो जाए तो क्या आप नमक का कंजम्पशन को आप कुछ कम करोगे? बिल्कुल कम नहीं करोगे, जितनी रिक्वायरमेंट है आप उतनी ही आप अभी भी कंज्यूम करोगे। चलिए नमक सस्ता हो जाए तो ऐसा करोगे कि पुड़िया में बांध करके जेब में डाल करके घूमोगे और कहीं पर भी बातचीत करते करते बीच में और उसको टेस्ट करते रहोगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करोगे। तो प्राइस कितना भी कम हो जाए, इवन प्राइस जीरो हो जाए तब भी आप उसकी डिमांड को बढ़ाओगे नहीं, और प्राइस इवन उसका बढ़ जाए तो उसकी डिमांड को आप कम नहीं करोगे। तो प्राइस में चेंज आने के बावजूद भी, प्राइस में चेंज आने के बाद भी डिमांड में कोई चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि परसेंटेज चेंज इन डिमांड आपका जीरो होगा। जब डिमांड जीरो हो गया तो जो ईडी का फॉर्मूला होता है आपका क्या होता है, न्यूमरेटर बाय डिनोमिनेटर, मतलब कि न्यूमरेटर में डिमांड परसेंटेज डिमांड वही जीरो हो गया। अब चाहे प्राइस में कितना भी चेंज हो तो रिजल्ट तो आपको जीरो ही होगा। तो यहाँ पर ईडी की वैल्यू क्या होगी आपकी, ईडी की वैल्यू आपको यहाँ पर जीरो देखने को मिलेंगी। समझ में आया या नहीं आया? तो ईडी क्या आएगा आपका यहाँ पर, आपका जीरो हो जाएगा। और मेडिसिन में भी अगर वो आपका महंगा हो जाए तब भी उसकी डिमांड कम नहीं करोगे, जो रिक्वायरमेंट है उसका कंजम्पशन आप करोगे करोगे। क्लियर है जी? और सस्ता हो जाए तो इसका मतलब ये थोड़ी कि आप कफ सिरप लेकर के घूमेंगे जेब में, हैं, कहीं कहीं में कोई बातचीत होगी बीच में, किसी के बीच में, तो आप कफ सिरप निकाल के पी के दिखा देंगे, ऐसा तो होगा नहीं ना, समझे? इसका डायग्राम कैसे बनता है, मैं डायग्राम खुद अपने हाथों से बनाऊंगा ताकि आप समझे कि डायग्राम का मायने क्या है।
डायग्राम तो आपको पता है कि थ्योरी को एक्सप्रेस करता है, ठीक है। थ्योरी जो कहती है वो डायग्राम उसको बतलाता है। अब थ्योरी क्या कहती है आप समझ चुके हो, प्राइस में जितना मर्जी चेंज कर लो भैया, हम नहीं चेंज होने वाले। डिमांड, डिमांड ये कह रहा है बहुत सारी गुड्स इस नेचर की होती हैं, मैंने एग्जांपल से इसको क्लियर करा भी है। अब आप बोलोगे सर फिर डायग्राम कैसे बनेगा इसका? डायग्राम बस इस तरीके से बनेगा भैया। ये क्वांटिटी को क्या कर दे रहा है, फिक्स कर दे रहा है। क्वांटिटी को क्या कर रहा है, फिक्स कर रहा है, ठीक है। ये क्वांटिटी आपकी हो गई, ठीक है जी। ये डिमांड कर्व हो गया आपका। कैसे, अब देखिएगा, प्राइस ये है तो डिमांड क्या है आपका, डिमांड ये है। प्राइस चलिए बढ़ाते हैं, डिमांड क्या हुआ, कम हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। प्राइस कम करते हैं, डिमांड ज़्यादा हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। मेरी बात समझे, प्राइस में कितना भी चेंज कर लो, डिमांड में कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है ना। मेरी बात समझे, क्लियर है। और मैंने पहले भी इस बात को अच्छे से आपको समझाया है, क्लियर किया है, आप डायग्राम में कंफ्यूज मत होना। देखिएगा, जैसे अगर मैं पिछला डायग्राम की बात करता हूं, डायग्राम की मैं बात करूं तो परफेक्ट इलास्टिक का डायग्राम ऐसे है। देखिए, जीवन में जिसके अंदर कोई परिवर्तन आता है, जीवन में जिसके अंदर कोई बदलाव देखने को मिलते हैं, आप उसमें एक बात आपको देखने को और मिलेगी, वो लोग झुक के रहते हैं, वो नमन करते हैं एक दूसरे को। जिसमें कोई बदलाव आते हैं, जो परिवर्तन को स्वीकार करता है, वो थोड़ा सा नर्म व्यवहार के रहते हैं। तो जहां पे डिमांड में बहुत ज़्यादा चेंजेस आ रहा है तो ये भैया ये पूरा नतमस्तक हो गया है, ठीक है। और वो लोग जीवन में जो कि इस जिद पर रहते कि हमें ना कोई बदल सका है ना हमें कोई बदल पाएगा, ऐसे लोगों की अकड़ एकदम बिल्कुल रहती है और वो हमेशा आसमान की तरफ देख के चलते हैं और उनका इस तरीके से एटीट्यूड रहता है। तो वो हो गया परफेक्ट इनइलास्टिक, भैया इसमें चेंज नहीं आता है, बिल्कुल ऐसे रहेगा, वो रहेगा वर्टिकल, वर्टिकल मतलब पैरेलल टू वाई एक्सिस, और परफेक्ट इलास्टिक रहेगा हॉरिजॉन्टल नतमस्तक, मतलब कि पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ऐसे ध्यान रहेगा आपको, ठीक है, क्लियर है। तो चलिए अब बात करते हैं हम यहाँ पर highly elastic demand. Highly elastic demand का मतलब क्या होता है, एग्जाम्पल लेकर के पहले खत्म करते हैं आपके दिमाग के डाउट्स को। इसका मतलब होता है स्वीट्स, जो लग्जरी गुड्स होती हैं, है ना, जिसके बिना भी काम चल सकता है हमारा, वो तो जीवन को लग्जरी बनाने के लिए, सुविधाजनक बनाने के लिए, मतलब कि, अ, अपने, अ, लाइफ को कंफर्ट में लाने के लिए आप जिन चीज़ों को यूज़ करते हो वो आपका लग्जरियस गुड्स होती हैं। लाइक एयर कंडीशन का यूज़ कर लेते हो आप, कार का यूज़ कर लेते हैं आप, है ना, क्लियर है। अ, और आप जो है मोबाइल फ़ोन का यूज़ कर रहे हैं। तो जीवन तो बहुत आज के डेट पर, अ, मेरा मानना है कि खैर इसका फ़र्क नहीं पड़ता है कि जीवन आपका आसान हो रहा है या नहीं हो रहा है। आज भले ही आप दो किलोमीटर के लिए आप स्कूटी का इस्तेमाल करें, वहाँ पर भी आज आपके लिए आफत है। और एक समय पर जब हम 4-5 किलोमीटर जो है एक समय पर, वो तो एक नॉर्मल सी बात होती थी, वो एक पैदल बात हुआ करती थी, चार स्कूटी हुआ नहीं करती थी, साइकिल भी बहुत रेयर हुआ करती थी। तो 4-5 किलोमीटर या 10 किलो, 5-7 किलोमीटर तो पैदल ही आना जाना करते थे, 5 किलोमीटर जाना 5 किलोमीटर आना, 10 किलोमीटर कर लिया करते थे पैदल आना जाना। तो उस समय भी वो उतना ही बड़ा प्रॉब्लम बना हुआ था आने जाने का जितना बड़ा आज स्कूटी से दो जाने का है। तो खैर लोगों की समस्या का समाधान तो खैर हो नहीं सकता है, बट फिर भी आ, बात करता हूँ मैं लग्जूरियस गुड्स की। तो लग्जूरियस गुड्स की अगर मैं बात करता हूँ तो वो स्वीट्स हो गया, आपके पास में ट्रांसपोर्टेशन के लिए कार हो गया, एयर कंडीशन हो गया, ये सारी चीज़ें हैं। खैर अगर ये नहीं भी होंगी तब भी आपका जीवन चलेगा, इसके बिना भी जीवन, जीवन आपका चलेगा। तो ऐसी गुड्स क्या होती है, अगर इनके प्राइस में हल्का सा चेंज आता है ना तो डिमांड में ना भयंकर चेंज देखने को मिलता है। जैसे मिठाई महँगी हो गई है, अब आप मिठाई को त्याग दोगे, मिठाई की तरफ देखोगे भी नहीं, क्योंकि मिठाई क्या होती है आप भूल जाओगे, मिठाई क्या होती है। सिर्फ रक्षाबंधन पे और दिवाली पे याद आएगा आपको मिठाई क्या होती है, पूरे साल बीच में मिठाई का नाम नहीं लोगे आप। तो ऐसी चीज़ें क्योंकि हमारी ज़रूरत है ही नहीं, प्राइस बढ़ गया हम उसको छोड़ देंगे, तो प्राइस बढ़ने से डिमांड उससे क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और जैसे ही प्राइस कम होता है तो डिमांड एकदम से बढ़ जाती है। खाने के बाद कुछ मीठा हो जाए, घर में मिठाई रखी रहेगी, खाने के बाद एक शौक पाल लोगे आप मीठा खाने का। समझे नहीं समझे आप, क्लियर है? क्लियर है जी? तो ऐसी चीज़ें कार वगैरह क्या है, अगर इनके प्राइस बढ़ जाता है लोग सोचते हैं छोड़ यार क्या ले, और कम हो जाए तो नहीं भी लेने का प्रोग्राम था तो लेंगे, तो डिमांड ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है। तो लग्जरियस चीज़ है इसकी डिमांड ज़्यादा फ्लक्चुएट होती है विद रिस्पेक्ट टू प्राइस। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि देयर आर परसेंटेज चेंज, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, ध्यान से समझिएगा कि डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को मिलता है, ठीक है। तो डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को मिल रहा है तो इसका मतलब ये हो गया percentage change in quantity demanded in percentage change in quantity demanded is greater than percentage change in price. तो जब प्राइस में चेंज आया और उसके रिस्पेक्ट में आप देख रहे हैं कि डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को मिल रहा है, प्राइस में जितना परसेंट चेंज आया डिमांड उससे ज़्यादा रेट करके दिखा रहा है, हल्का सा धक्का लगाया और वो एकदम से जाके दूर गिरा, तो उसका मतलब क्या होता है, ये इलास्टिसिटी नेचर का है, हाईली इलास्टिक नेचर का है। और इस केस में अगर मैं इसकी बात ईडी की कर लेता हूँ तो आप बताइए ज़्यादा कौन है। ईडी में तो आईडी निकालने के लिए आपके पास में क्या आता है, percentage change in demand divided by percentage change in price करते हो, तो आपका नोमिनेटर बड़ा है या नहीं है बताइए। नोमिनेटर बड़ा है किससे, डिनोमिनेटर से। तो इस केस में तो आपका जो रिजल्ट है, मतलब जो आपका ईडी है वो एक से बड़ा आएगा ही आएगा, मोर देन वन आएगा आपका। क्लियर है? बात अब कर ली जाए इसके कुछ डायग्राम की, तो चलिए भैया अब बात चलिए तो दूर तक जाएगी। डायग्राम की बात करते हैं।
एक बात तो आप समझ जाइए, इसका स्वभाव कैसा है, परिवर्तनशील स्वभाव है इसका, इसमें परिवर्तन देखने को मिलता है वो भी ज़्यादा। तो ये थोड़ा सा क्या होगा, ये झुक के रहेगा, ठीक है। झुक के रहने का मतलब ये हो गया कि थोड़ा सा ये फ्लैटर टाइप का रहेगा, ठीक है। अब ऐसा क्यों रहेगा सर, आप क्यों कह रहे हो ऐसा रहेगा, तो वो उसका जवाब भी आप ले लीजिए। फॉर एग्जाम्पल इसका अपने एक प्राइस पर ये डिमा-, ये प्राइस है, ये डिमांड है, ये प्राइस है, ये क्वांटिटी है, डिमांड कर्व है। प्राइस इंक्रीज कर दिया, डिमांड डिक्रीज हो गया। देखिए प्राइस इतना बढ़ा, डिमांड इतना कम हुआ, तो प्राइस ज़्यादा चेंज डिमांड में आ रहा है या नहीं आ रहा है, तो इसलिए इसको थोड़ा सा फ्लैटर बनाते हैं हम, ठीक है जी। अब बात करते हैं हम यहाँ पर, ये चीज़ें मैं ऑलरेडी टेबल के थ्रू समझा चुका हूँ आपको, क्लियर है, इसको आप समझ लीजिएगा क्या है टेबल में कि प्राइस में कितना परसेंट का चेंज आया। आप देखिएगा प्राइस में यहाँ पर चेंज अगर आप देखोगे तो 10 का चेंज आया, 20 पे इंटू 100, तो आप इस चीज़ को ऑब्जर्व करेंगे 50% का आपका चेंज आया प्राइस में। और डिमांड में आप देखेंगे 100 का चेंज आया और 100 पे इंटू 100, तो डिमांड में आपको 100% का चेंज आया। तो प्राइस से ज़्यादा रिस्पेक्ट चेंज किस में आ रहा है, डिमांड में, तो इसलिए आप इसको क्या बोलेंगे, हम इसको मोर इलास्टिसिटी डिमांड कहेंगे, ठीक है जी, क्लियर है। अब बात करते हैं हम किसके, less elastic demand. Less elastic demand का मतलब क्या होता है, वो गुड्स एग्जाम्पल ले लेते हैं जो नेसेसरी गुड्स होती हैं, जैसे कि आपके लिए इस समय नेसेसरी गुड्स क्या है, बुक्स है, आपके लिए क्या है, फूड है, ऐसी चीज़ें जो होती है ना जो नेसेसरी होती हैं, इसकी डिमांड जो है वो थोड़ा सा वो कम फ्लेक्सिबल होती है, ज़्यादा फ्लेक्सिबल नहीं होती है। क्यों? आप एग्जाम्पल लेते हैं, प्राइस और डिमांड की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो प्राइस में अगर आपके प्याज एग्जाम्पल के लिए अनियन देखते हैं 20 रुपये 30 रुपये किलो वाला प्याज जो है कई बार दो सौ, दो सौ रुपये किलो पहुंच जाता है, तो प्राइस में बड़ा चेंज भी आ जाता है, तब भी डिमांड में कोई खास चेंज आता है, चेंज बट कोई खास चेंज नहीं आता है। बिल्कुल चेंज ना आना तो परफेक्ट इनइलास्टिक हो गया ना, इनइलास्टिक मतलब चेंज कम आता है। अगर प्राइस कम भी हो जाए, एक टाइम ऐसा होता है कि भैया आलू वगैरह बड़े सस्ते सस्ते हो जाते हैं सीजन में, गोभी बड़ी सस्ती होने लग जाती है, उस समय प्राइस कम होने के वजह बावजूद भी आप इसकी डिमांड को मामूली सा ही बढ़ाते हैं, ज़्यादा नहीं बढ़ाते हैं। तो यहाँ पर क्या देखने को मिलता है आपको, यहाँ पर आपको एक तरह की चीज़ें देखने को मिलती है, क्या, percentage change in quantity, quantity demanded less than percentage change in price, percentage change in price. ये देखने को आपको मिलेगा कि प्राइस में जितना चेंज आया है डिमांड में उससे कंपेरेटिवली क्या हो रहा है, डिमांड में उससे तुलनात्मक रूप से कम चेंज देखने को आपको यहाँ पर मिलेगा। ठीक है जी, क्लियर है? क्लियर है? ठीक है जी, हाँ जी, देखिए जरा, तो percentage change in quantity demanded less than percentage change in price. अब आप यहाँ पर बात करते हैं कि अगर मैं ईडी कैलकुलेट करूंगा तो मतलब कि आपका percentage change in demand divided by percentage change in price. तो आपको पता है कि नोमिनेटर और डिनोमिनेटर में से आपको पता है कि इस बार क्या हो रहा है, इस बार नोमिनेटर कम पड़ रहा है, डिनोमिनेटर ज़्यादा पड़ रहा है। तो जब भी डिनोमिनेटर ज़्यादा होता है, नोमिनेटर कम होता है, तो उस केस में ईडी की वैल्यू क्या आती है, लेस देन वन आती है। मेरी बात समझे या नहीं समझे? क्लियर है जी? क्लियर है? कोई डाउट? तो थोड़ा सा डायग्राम और इसका एक्यूरेट होना चाहिए, मैं डायग्राम थोड़ा ठीक करके बना रहा हूँ, देखिएगा। डायग्राम इसका थोड़ा सा स्टीपर होता है। ये स्टीपर क्यों होगा भैया? ढीठ किस्म का इंसान है ये, ज़्यादा चेंज नहीं आ रहा है डिमांड में, प्राइस में चेंज आएगा, तो थोड़ा सा स्टीपर बनाइए ना, थोड़ा खड़ा रहेगा अकड़ के। ओरिजन, और ये आपका एक्स एक्सिस हो गया और ये आपका वाई एक्सिस हो गया, डिमांड कर्व हो गया। आपको सर आप ऐसा क्यों बना रहे हैं, आइए मैं बताता हूँ इसके पीछे कारण क्या है। प्राइस एंड क्वांटिटी, ठीक है, प्राइस में आप चेंज करते हैं, प्राइस में चेंज करा अच्छा खासा, डिमांड में चेंज देख लो जी, प्राइस में इतना चेंज करा और डिमांड में सिर्फ इतना ही कम हुआ, और ये जब डिमांड में कम चेंज आता है इसी को हम बोलते हैं इनइलास्टिक। ठीक है जी, क्लियर है। और आपके पास में एक होता है यूनिट इलास्टिसिटी। यूनिट इलास्टिसिटी में यूनिट क्यों कहते हैं वो समझिएगा। जब आपका percentage change in quantity demanded, percentage change in quantity, percentage change in quantity demanded और जो परसेंटेज चेंज इन प्राइस है, परसेंटेज चेंज इन प्राइस है, वो जब इक्वल हो जाता है ना, तो आप जब ईडी निकालने के लिए जाते हो, फॉर्मूला रखते हो कि percentage change in demand divided by percentage change in price, तो आप भी जानते हैं कि यहाँ पर फिर आपका नोमिनेटर और जो डिनोमिनेटर वो इक्वल हो रहा है, तो इस केस में ईडी आपका क्या जाता है, वन आ जाता है। इसलिए इसको यूनिट इला-, ये एक को क्या बोलते हैं, यूनिट बोलते हैं, तो इसको यूनिट इलास्टिसिटी बोलते हैं।
नहीं समझे मेरी बात, क्लियर है या नहीं है? अब इसका एग्जाम्पल क्या होगा सर? कोई ऐसा कोई स्पेसिफिक इसका एग्जाम्पल नहीं होता है, ठीक है। और ये थोड़ा सा हाइपरबोला टाइप बनता है कुछ लाइक दिस वन, जहां पर आप देख रहे हैं कि प्राइस में चेंज आ रहा है, जितना डिमांड में उतना ही चेंज देखने को आपको मिलेगा। ज़्यादा घुमा दिया, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हल्का सा रहता है ये, ठीक है जी, क्लियर है। तो अब आपको यहाँ पर degree of price elasticity of demand समझ में आ गया आपको, क्लियर है। कुछ कंक्लूड कर लेते हैं यहाँ पर हम, क्या परफेक्ट इलास्टिक पूरी तरीके से फ्लेक्सिबिलिटी है, क्लियर है, मतलब डिमांड में चेंज तो है बट प्राइस में चेंज नहीं आने के बाद भी डिमांड में चेंज है, तो यहाँ पर आपका ईडी इन्फिनिटी हो गया। परफेक्ट इनइलास्टिक, डिमांड में कोई चेंज नहीं है, न्यूमरेटर जीरो हो गया, आंसर जीरो हो गया। हाईली इलास्टिक, डिमांड में ज़्यादा चेंज है, बात डिमांड की हो रही है, हाईली इलास्टिक डिमांड में ज़्यादा चेंज है तो मेरा न्यूमरेटर बड़ा है तो ईडी मोर देन वन हो गया। लेस इलास्टिक मतलब डिमांड में कम चेंज है, किसके, प्राइस के रिस्पेक्ट में, तो मतलब वैल्यू क्या आ गया आपका यूनिटरी में आपका ईडी इक्वल्स टू वन आ गया, ठीक है जी। अब द, अब एग्जाम्पल क्या, the factor which affecting price elasticity of demand. सवाल ये हो गया कि किन वजहों से ऐसी क्या बातें हैं जिसकी वजह से ये डिसाइड होता है कि ये जो कमोडिटी है, कोई एक कमोडिटी एक्स है, बताओ जरा ये किस नेचर का होगा, इसकी इलास्टिसिटी क्या होगी, इसकी price elasticity क्या होगी, क्या होगी जरा बताइए आप। एक कोई एक्स गुड्स है, एक्स कमोडिटी है, कोई एक्स गुड्स है, ठीक है, तो वो आपको इसके नेचर पे डिपेंड, डिपेंड करेगा। अगर मैं एक्स को एक कंपलसरी गुड्स बोलता हूं, बुक्स बोल देता हूं, वेजिटेबल बोल देता हूं, तो आप बोलोगे सर ये तो नेसेसरी हो गया, प्राइस अगर ज़्यादा बढ़ भी गया तब भी लोग ज़्यादा सेक्रीफाइस नहीं करेंगे, और प्राइस अगर ज़्यादा कम भी हो गया तब भी लोग ज़्यादा इसको नहीं खरीदेंगे। तो इसका मतलब है डिमांड में चेंजेस इसके जो है वो कम देखने को मिलेगा प्राइस के रिस्पेक्ट में, इसलिए अगर ये नेसेसरी है तो इसकी डिमांड इनइलास्टिक होगा। तो अगर मैं इससे बोलूँ कि भैया ये लग्जूरियस गुड्स है लाइक स्वीट्स आइसक्रीम है, तो आप कहोगे सर प्राइस बढ़ गया तो लोग इसको सेक्रीफाइस करेंगे डिमांड को, और प्राइस कम हो गया लोग ज़्यादा इसको प्रेफर करेंगे, तो इसलिए इसकी डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को मिलेगा और ये फिर इलास्टिसिटी नेचर का हो जाएगा। तो बेसिकली जो किसी कमोडिटी की जो डिमांड का नेचर है ये किस चीज़ों पर डिपेंड कर रहा है, ये उस कमोडिटी के नेचर पर डिपेंड कर रहा है कि वो लग्जूरियस नेचर का है या फिर वो नेसेसरी नेचर का है। तो सबसे पहले क्या कह रहा है, nature of commodity. Elasticity, elasticity of demand of a commodity is influenced by its nature. A commodity for a person may be necessary, a comfort और लग्जरी भी हो सकता है, और नेसेसरी का इनइलास्टिक होता है।
क्या कह रहा है? When a commodity is necessity like food, grains, vegetables, medicines, etc., its demand is generally inelastic as it's required for the human survival and its demand does not fluctuate with change in price. When a commodity is a comfort like fan, refrigerator, its demand is generally elastic as consumer can postpone its consumption when a commodity is a luxury like AC, DVD, player, etc. समझ में आया आपको? तो पहला आपका डिटर्मिनेंट्स क्या निकल करके सामने आया? पहला डिटर्मिनेंट्स निकल करके सामने ये आया क्या? नेचर ऑफ कमोडिटी। अगला क्या है? Availability of substitute. Availability of substitute का क्या मतलब होता है वो भी समझ लीजिए आप जी। मैं बात कर लेता हूं यहां पर किस चीज की, यहां पर मैं आपसे समझिएगा जरा, मैं बात करता हूं वाटर की, मैं कोई ब्रांड का नाम नहीं लिख रहा हूं, मेरी बात समझिएगा, क्लियर है? मैंने बिस्लरी और किनले नहीं कहा, मैंने पानी बोला, पानी के अंदर सब शामिल होते हैं, ठीक है। आपके घर में पानी का बिल आता होगा, है ना? अगर वो बिल, पानी का बिल वो अगर बढ़ जाए, बिल रेट अगर आपका बढ़ जाए, तो इसकी डिमांड क्या पानी की कम करोगे? हल्का फुल्का कम कर सकते हो आप, जो आप अननेसेसरी वेस्ट हो रहा था, गाड़ी धोने में आपका वेस्ट हो रहा था, गाड़ी को पोंछने लग जाओगे, यही हो सकता है, है ना? तो कम करोगे, बट इतना कम नहीं कर सकते आप कि आप कपड़े धोना, नहाना और आप पीना छोड़ दोगे, खाना बनाना छोड़ दोगे, ये कम नहीं हो सकता है। तो डिमांड में कमी तो आएगी अगर इसके बिल में, अगर इसके प्राइस में ज़्यादा इंक्रीमेंट हुआ वाटर के, तो डिमांड में कम चेंज आएगा। क्यों? क्योंकि आपके पास है पानी का कोई सब्स्टिट्यूट अवेलेबल, वाटर का कोई सब्स्टिट्यूट, कोई सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है। जब किसी कमोडिटी का सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं होता है तो कंज्यूमर को क्या करना पड़ता है, उसी कमोडिटी को बाय करना पड़ता है। तो वो उसकी डिमांड को ज़्यादा सेक्रीफाइस नहीं कर पाएगा, कहीं जा ही नहीं सकता, इसी पे रहना पड़ेगा बेचारे को, महंगा तो महंगा ही अफोर्ड करना पड़ेगा, तो डिमांड में ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलेगा। तो इसलिए जिसकी सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं होती है, प्राइस बढ़ने से भी लोग उसकी डिमांड को नहीं सैक्रिफाइस कर सकते हैं, डिमांड में चेंज देखने को फिर नहीं मिलता है, मतलब डिमांड का नेचर इनइलास्टिक नेचर का होता है, ठीक है। तो इस केस में जब सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है तो ये किस नेचर का होगा, इनइलास्टिक नेचर का होगा, ठीक है जी, मेरी बात समझे। और अगर सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है, एग्जाम्पल ले लेते हैं इसका भी, मान लीजिए पेप्सी और कोक की मैं बात कर लेता हूं। पेप्सी और कोक, मैं पेप्सी की बात करता हूं तो पेप्सी की प्राइस और पेप्सी की डिमांड की बात करता हूं। ये क्या है, ये इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है। ये क्या है, ये इसका सब्स्टिट्यूट है, सब्स्टिट्यूट इसका अवेलेबल है मेरे प्यारे।
अब प्यारो देखिए, जब इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है यहाँ पर, तो अगर प्राइस बढ़ गया तो पेप्सी वाले कस्टमर यहाँ पर भाग जाएँगे सब्स्टिट्यूट की तरफ, तो डिमांड इसका एकदम से कम हो जाएगा। तो डिमांड में चेंज आपको ज़्यादा देखने को मिल रहा है, इसलिए इसका नेचर कैसा हुआ, ये इलास्टिक हो गया। तो जिस कमोडिटी का सब्स्टिट्यूट अवेलेबल होता है तो वहाँ पर जिस इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल है तो इसका डिमांड इलास्टिक नेचर का होगा। प्राइस बढ़ने पर इसको ज़्यादा लोग सेक्रीफाइस कर देंगे, डिमांड एकदम से कम होगा। और अगर इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं है तो प्राइस बढ़ने पर भी लोग यही खरीदेंगे, डिमांड में कोई चेंज नहीं आएगा, तो इनइलास्टिक नेचर का होगा। तो मैंने क्या बताया, इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल नहीं होता है इनइलास्टिक होता है, इसका सब्स्टिट्यूट अवेलेबल होता है, अवेलेबल होता है वो इलास्टिक नेचर का होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? इनकम लेवल, अगर आपका इनकम लेवल अच्छा है, अगर आप मुकेश अंबानी टाइप हैं तो भैया मेरे आपका डिमांड, आपके लिए डिमांड का नेचर इनइलास्टिक होगा, महँगा हो गया कोई फर्क नहीं पड़ता, आप नहीं उसको छोड़ोगे, त्याग नहीं करोगे, डिमांड वही रखोगे। तो इनकम लेवल अगर अच्छा है तो आपके लिए गुड्स जो है वो इनइलास्टिक नेचर का रहेगा। और इनकम लेवल लो है, किसी तरीके से पंद्रह बीस हज़ार रुपये आप कमा पा रहे हैं, ध्यान रख लो, सरकारी नौकरी की तैयारी कर लो भैया। पैंतीस हज़ार, देखिए प्राइवेट में भी आप करते रहिए, सरकारी नौकरी के लिए ये नहीं है कि आप सरकारी नौकरी के लिए चौबीस घंटे पढ़ोगे तो तैयारी होगी। आप सिंपल, आपके लिए गवर्नमेंट जॉब में सही डायरेक्शन में अगर आप प्रिपरेशन अपनी करते हैं सरकारी नौकरी, मैं आपको बता रहा हूँ और इस तरीके से मैं गाइड कर रहा हूँ। अगर आपको चलिए कुछ रिजल्ट्स, कुछ वीडियोस कुछ दिखाऊँगा मैं, बच्चे इस तरीके से सिलेक्शन होते हैं कि इस तरीके से गवर्नमेंट जॉब के लिए प्रिपरेशन मैं आपका करवा रहा हूँ। वैसे तो चौबीस सौ रुपये इसकी फीस है, ठीक है। ऑफलाइन मैं आपको बता देता हूँ, ऑफलाइन मेरी क्लास कहाँ होती है। ऑफलाइन मेरी जो है न्यू दिल्ली में क्लास होती है चौंतीस पे, क्लियर है। इसकी फीस जो है आप कभी भी आकर के आप देख सकते हैं, इसकी फीस बीस हज़ार रुपये ऑफलाइन गवर्नमेंट जॉब की फीस बीस हज़ार रुपये। आप आइए बैच में बैठिए, देखिए सब बच्चे आ रहे हैं, पूरा बैच फुल रहता है, पूरा भरा हुआ रहता है। और यहाँ पर एक बच्चे की फीस बीस हज़ार रुपये रहती है। लेकिन अभी आपको पता नहीं है कैसे क्या क्या हो सकता है, वो सब बातें मैं आपको बताऊंगा। लेकिन फीस चौबीस सौ रुपये। लेकिन जो बच्चे ऑलरेडी मेरे पास में पेड कोर्स में हैं, आप इकोनॉमिक्स वाले, मैं उसको जो है नौ सौ निन्यानवे रुपये में ऑफर कर दूंगा। और आपको मैं वैलिडिटी जो है एक साल का नहीं दे करके मैं आपका वो जो है लाइफ टाइम फ्री कर दूंगा। लाइफ टाइम फ्री का मतलब क्या हो गया, मुझे पता है कि आप अभी कॉलेज के एग्ज़ाम दे रहे हो तो सरकारी नौकरी तैयारी आप नहीं कर सकते हो, और बिल्कुल अभी मैं आपको अलाउ भी नहीं करूँगा। लेकिन आपका जब भी एग्ज़ाम होगा उस एग्ज़ाम के ड्यूरेशन में क्या करूँगा, एक से आपका पंद्रह बीस पच्चीस दिन का ऑफ दे दूंगा, फिर आपका सिलेबस आगे स्टार्ट करूंगा एग्जाम के बाद। इस तरीके से ग्रेजुएट होते होते ही आपका सिलेबस अच्छे से प्यार से पक जाएगा, हो जाएगा। और जब मुझे लगेगा आपके मॉक टेस्ट ऑनलाइन होते हैं, इसका हमारा सिस्टम है, एमसीक्यूज क्वेश्चंस होते हैं एग्जाम में होते हैं, जब मुझे आपका लगेगा कि आप पक चुके हो डेढ़ साल में, एक साल में अब आप कर सकते हो, मैं आपको बुला लूँगा, आ जाओ ऑफलाइन।
आ सकते हो तो फीस नहीं लूँगा ऑफलाइन की, आपका रिजल्ट दे दूंगा 2 से 4 महीने के अंदर, क्लियर है ना। और ऑनलाइन के अंदर भी टेस्ट टेस्ट से आपका रिजल्ट ईजिली बनाया जा सकता है। तो ये है, इसका फ़ायदा क्या है? इसका फ़ायदा है कि अगर आप एमबीए करते हैं तो उसका एंट्रेंस एग्जाम जो है ना डियर, जो उसका एंट्रेंस एग्जाम है एमबीए करते हैं तो उसमें वही आएगा 999 में जो मैं पढ़ाऊंगा, मेरी बात समझ लीजिएगा, जिसको कहते हैं कैट, ठीक है। इसका फ़ायदा क्या होगा, कोई प्राइवेट जॉब में इंटरव्यू होता है, रीजनिंग और मैथ्स से क्वेश्चंस आते हैं जो आपका 999 रुपये में कवर हो जाएगा, ठीक है। इसके साथ में आपके पास में, आपके पास में आफ्टर ग्रेजुएशन एक जॉब मैं आपको बता सकता हूँ, अगर आपकी हाइट वगैरह है तो आप सी डी एस जो लेफ्टिनेंट वगैरह आर्मी में होती है, सब कुछ इसमें होगा। इसमें आपका income tax inspector, accountant assistant, accountant auditor officer, सब तरीके की जॉब की तैयारी आपकी होगी। तो इस चीज़ का आप जो है, मैं आपको बता रहा हूँ, बच्चे ना कई बार ग्रेजुएट होते हैं, फिर अब ये कभी भी कर लोगे नहीं, एज आपकी लिमिटेड होती है 27 साल। अगर आपने एज अभी खराब कर लिया ना तो आगे चल करके आप फॉर्म नहीं भर सकते हो। चलिए, इनकम लेवल अगर आपका कम है, 15-20 हज़ार है, जो आज के समय में देखने को मिल रहा है, 20-25 हज़ार रुपये ही सिर्फ आमदनी है प्राइवेट सेक्टर के अंदर। तो यहाँ पर अगर आप देखने को अगर आपको मिलता है तो यहाँ पर आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कर रहे हैं और आप यहाँ पर ये पा रहे हैं कि बेचारा 20,000 कमाने वाले के लिए कोई सी चीज़ की कीमत बढ़ी तो एकदम से बोलेगा नहीं भैया नहीं, हम नहीं लेंगे इसको, डिमांड एकदम से कम। तो उसके लिए जिसका इनकम लेवल लो है उसके लिए डिमांड का नेचर क्या रहता है, इलास्टिसिटी नेचर का रहता है। वो थोड़ा सस्ता होता है तो भागता है और महंगा होता है तो छोड़ता है, तो डिमांड ज़्यादा फ्लक्चुएट होता है। क्लियर है, समझे? ऑनलाइन किधर से पढ़ें आप, हमारे ऐप पर ही जाइए, उस पर गवर्नमेंट जॉब एसएससी सीजीएल का बैच है, और मैं आपको अगर आप हाँ हाँ आपका उसमें सीजीएल का बैच है तो उसमें मैं आपको जो है सीजीएल के बैच में एनरोल कर दूंगा और वहीं पर मैं आपका जो है ना, आ, कैट, आप बल्कि बता के करना कि आप में से एमबीए कितने करेंगे, क्योंकि फिर उस एमबीए की एक क्लासेस आपको अलग देनी पड़ेगी मुझे, मतलब अलग, मतलब सिलेबस तो सेम ही है बट टेस्ट वगैरह उसका अलग चलाना पड़ेगा। जो कैट की करेंगे वो, जो सीडीएस से करेंगे वो, बाकी ऐसे सीजीएल सब कुछ सेम है। मैं सब कुछ लेकर के जिम्मेदारी चलूंगा, बट जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे तो वो चीज़ मेंशन करेंगे। मैं अपना पर्सनल नंबर भी उसमें आपको दे दूंगा जो बच्चे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं। ऑफलाइन आकर के आप उससे मिलते रह सकते हैं। ऑफलाइन के बैचेस में 10 दिन में 15 दिन में आ-, हमारा हर 15 दिन में टेस्ट होता है, आइए ऑफलाइन टेस्ट दीजिए, ऑनलाइन टेस्ट भी रहता है एमसीक्यूज में। आप ऑफलाइन आकर के मिलना चाहते हैं, कंसल्ट करना चाहते हैं तो वो सब आप कर सकते हैं। बैच में बैठना चाहते हैं आके बैठिए, लेकिन उसमें थोड़ा सा कभी कभार डाउट्स वाउट्स में। क्लियर है जी, समझ में आया आपको? काजल का नंबर है, आपको वो जो है वो करवा देंगे। हाँ जी, देखिए जरा, लेवल ऑफ प्राइस, अब, अ, पोस्टपोन्ड ऑफ कंजम्पशन, पहले आप ये पढ़ लीजिए, इंपॉर्टेंट है। ऐसी कोई कमोडिटी जिसके कंजम्पशन को आप पोस्टपोन कर सकते हो, एग्जाम्पल के लिए लेते हैं, जैसे भैया एग्जाम्पल नहीं लेंगे तो आपको सबसे पहले सोचते रहोगे, सीमेंट, ऐसी चीज़ें जो कि कंस्ट्रक्शन के काम में आती है। आपने सोचा कि आपको घर बनाना है, इस साल प्रोग्राम बना रहे हो, लेकिन देखा कि सीमेंट उमेंट बहुत महंगे हो गए, आप पोस्टपोन कर सकते हो। आपने बोला छोड़ो यार अगले साल देखेंगे। तो ऐसी चीज़ें जिसको पोस्टपोन आप कर सकते हो, ठीक है ना। अगर इसकी प्राइस बढ़ी तो डिमांड एकदम से कम कर देते हो, और जैसे प्राइस इसकी कम हुई तो आप सोचोगे प्राइस कम हो गया, सस्ता हो गया, चलो अगले साल छोड़ो इसी साल बनाते हैं, तो डिमांड एकदम से बढ़ा दोगे। तो ऐसी चीज़ें जिसकी आप डिमांड को पोस्टपोन कर सकते हो, समझे ही नहीं समझे? जैसे कि गोल्ड हो गया, गोल्ड महंगा है तो आप छोड़ दोगे, थोड़ा सस्ता होने का इंतजार करोगे, तो यहाँ पर आप डिमांड को पोस्टपोन कर सकते हो, तो इसलिए डिमांड में आप डिक्रीज कर पाए। अगर गोल्ड सस्ता हो गया, भले लेने का मूड नहीं था तब भी आपने ले लिया, तो यहाँ पर आप डिमांड को पोस्टपोन कर सकते थे। तो देख रहे हो प्राइस में चेंज का डिमांड पर इंपैक्ट पड़ रहा है अगर पोस्टपोन कर सकते हो तो। यहाँ इलास्टिसिटी नेचर होता है अगर पोस्टपोन अपर कंजम्पशन नेचर है तो, ठीक है ना। अब, अ, नंबर ऑफ यूजेस, कुछ गुड्स ऐसे होते हैं लाइक मिल्क, इसके नंबर, इसके सेवरल नंबर ऑफ यूजेस होते हैं। ये कहाँ कहाँ पर आपके यूजेस होते हैं? मिल्क आपके स्वीट्स में हो जाते हैं, आपके पनीर में आपके हो जाते हैं, चाय में, कॉफ़ी में, सेवरल यूजेस हैं। इलेक्ट्रिसिटी, तो ऐसे गुड्स की प्राइस अगर बढ़ जाए ना तो इसकी डिमांड ज़्यादा डिक्रीज होती है, क्योंकि हर तरफ से डिमांड आप जो है, अगर बिजली आपका जो है वो बिल आपका जो ज़्यादा आ रहा है उसका रेट बढ़ गया तो आप सिर्फ एक ही जगह से कंट्रोल डिमांड नहीं करोगे, हर तरफ से इसकी डिमांड को कंट्रोल कर दोगे, सिर्फ नेसेसरी जगह तक ही लिमिटेड रहने दोगे, तो डिमांड इसकी ज़्यादा कम देखने को मिलती है। और प्राइस अगर कम होता है तो एकदम से भैया फिर तो बिजली क्या, फिर तो आप बिजली में आप सर्दियों में हाथ भी सेकोगे हीटर पे, क्लियर है ना। हर तरफ इसकी जो डिमांड बढ़ जाएगी। तो इसके सेवरल यूजेस होते हैं ना, उसकी जो है डिमांड का नेचर क्या होता है, वो इलास्टिक नेचर का होता है। वो किस नेचर का होता है? 95% नहीं, 95 परसेंटाइल होता है जी। परसेंटेज और परसेंटाइल डिफरेंट चीज़ें होती हैं, मैं बता रहा हूँ अभी से आप अवेयर हो जाओ। आप लोग जो है सेमेस्टर 5 में हो, मतलब थर्ड ईयर में आप लोग हो, और अभी तक मैं देख पा रहा हूँ कि आप लोगों को जो है अपने प्रोफेशनल के कोर्सेज के बारे में नहीं मालूम। आप किसी में जाओ, चाहे गवर्नमेंट या प्रोफेशन में, बट अभी तक से तो आप उसके लिए पूरे तरह से प्रिपेयर हो जाने चाहिए। एक बात मैं और बता देता हूँ, बच्चे बीच बीच में देखते रहते हैं, ध्यान रखना। 50% से अगर आपका एग्रीगेट नीचे आ जाए ना, 50% से अगर आपका नीचे आ जाए तो आप है ना ग्रेजुएशन दोबारा करना, ठीक है जी, ग्रेजुएशन दोबारा करना 50% से अगर आप नीचे आ, क्यों? क्योंकि 50% से नीचे आने पर आप जो है सबसे पहली चीज़ क्या है, आप एमबीए नहीं कर सकते हो, भारत से क्या पूरी दुनिया में कहीं से नहीं कर सकते हो।
कोई भी प्रोफेशनल कोर्स आप नहीं कर सकते हैं। सीए को छोड़ दे, वो तो बारहवीं, वो तो दसवीं वाले को भी करवा देता है, लेकिन सीए का क्योंकि अपना पेपर का लेवल होता है, ये इन चीज़ों को इंपॉर्टेंस नहीं देता है। लेकिन अगर आप एमबीए करना चाहते हैं नहीं कर सकते, अगर आप बीएड करना चाहते हैं तो आप नहीं कर सकते हैं, कुछ भी नहीं कर सकते हैं अगर आपके पचास परसेंट से कम स्कोर रहा तो, ठीक है। तो ये स्कोर आपके पास में कम से कम रहने चाहिए। प्राइवेट जॉब में भी आप बहुत सारे एमएनसी कंपनी जो होती हैं उसमें भी रिक्वायरमेंट लगा के रखते हैं पचास परसेंट ग्रेजुएशन में। तो एमएनसी में भी अगर प्राइवेट में कर रहे हो और एमएनसी में नहीं जा रहे हो तो फिर किसके, फिर लाला के पास थोड़ी काम करोगे, समझे ही नहीं समझे आप? तो ये आपके पास में, तो इसलिए आपके लिए पढ़ना और क्लासेस लेना जरूरी है। हाँ जी, तो आपके पास में ज़्यादा नहीं, बस ये पाँच छः पॉइंट पढ़ लो। हैबिट्स देखिएगा, अगर आपके हैबिट्स, ऐसी चीज़ जिसकी आपके पास में हैबिट्स है, हैबिट्स का मतलब समझ रहे हो ना आप, समझ गए हो? हाँ बच्चे तो हो नहीं आप। हैबिट्स का मतलब क्या हो गया, जैसे अल्कोहल हो गया, सिगरेट हो गया, ठीक है। तो इनकी प्राइस और इनकी डिमांड की मैं बात करूँ तो प्राइस बढ़ जाता है ना तो अल्कोहल लेने वाला डिमांड को कम नहीं करता है, बट करेगा तो मामूली से करेगा। प्राइस कम हो जाए ना तो भले ही डिमांड भी इतना ज़्यादा नहीं बढ़ाता है, ये नहीं कि अब वो चाचा डब्बे हम पीने लग गया सिगरेट, ऐसा भी नहीं है, ठीक है। तो प्राइस में चेंज आने से डिमांड में चेंज ज़्यादा देखने को नहीं मिलता है। तो जिसकी हैबिट्स होती है ना उसका डिमांड कैसा होता है, वो एक इनइलास्टिक नेचर का होता है। वो एक किस नेचर का होता है, वो एक इनइलास्टिक नेचर का होता है। मेरी बात समझे या नहीं समझे, क्लियर है? शेयर इन टोटल एक्सपेंडिचर का मतलब प्यारे, शेयर इन टोटल एक्सपेंडिचर का मतलब यह है, शुभम, हाँ जी शुभम, हाँ बोलिए।
मिलते हैं वो सर नो, जो नोट्स मिले और कितनी देर कितने टाइम बाद मिलेंगे, एक चैप्टर खत्म होने के कितने टाइम बाद तक मिलता है?
डेमो क्लास किस चीज़ की?
नहीं सर, जो नोट्स मिलते हैं ना जो चैप्टर के बाद जो आप अपलोड करते हो, चैप्टर जैसे खत्म हो गया उसके बाद नोट्स नोट्स अपलोड होते हैं, तो वो सर कितने टाइम बाद होते हैं वो पूछ रहा था।
हाँ हाँ हाँ, हम्म, वो तो थोड़ा लेट होता है, लेकिन मैं आज से कोशिश करूँगा कि अब डे टू डे हो जाए, क्योंकि पेपर पास आ रहे हैं ना आपके, डे टू डे करवा देता हूँ उसको मैं।
सर वो पिछले वाले भी नहीं हुए थे अपलोड, पिछले जो चैप्टर के।
ठीक है, मैं उसको आज चेक करके उसको करवाता हूँ, और आज वाला तो आज ही कर दूँगा, आज वाला भी आज, कल वाला भी आज ही कर दूँगा। हम्म।
Seven point, shares in total expenditure. भैया ऐसी चीज़ें जिस पर आपके खर्चे का बहुत मामूली हिस्सा जाता है, जैसे जूता पॉलिश करना, अखबार लेना, आपका जो है आ, माचिस और आपका जो है सुई वगैरह, इन सब चीज़ों पर आपके इनकम का बहुत मामूली हिस्सा होता है। माचिस एक रुपये से दो रुपये हो जाए तो एकदम से आप छोड़ नहीं दोगे, भैया माचिस नहीं लेंगे हम, क्यों नहीं लोगे, बहुत कम हिस्सा जा रहा है। तो ऐसी चीज़ जिस पे बहुत कम खर्चा होता है उसकी प्राइस में चेंज का उसके डिमांड पर कोई खास फर्क देखने को नहीं मिलता है। एक रुपए से दो रुपए माचिस के रेट होने का मतलब होता है सौ परसेंट प्राइस इंक्रीज हो गया, पर इसका डिमांड सौ परसेंट कम नहीं हो सकता है। मेरी बात समझे? तो डिमांड में प्राइस के रिस्पेक्ट में कम ही चेंज आएगा, इसलिए इसका डिमांड इनइलास्टिक नेचर का होता है जिसपे कम शेयर खर्च होता है। मेरी बात समझे? क्लियर है ना? क्लियर है? और जिस पर आपके टोटल एक्सपेंडिचर का शेयर ज़्यादा होता है तो वहाँ पर आप देखते हैं कि प्राइस बढ़ा तो आप उससे पीछे हटते हो, वहाँ डिमांड में चेंज आता है, वो इलास्टिक नेचर का होता है। ठीक है, क्लियर है जी, समझे? Time period, price elasticity of demand is always related to the period of time, can be a day, a week, a month, a year और a period of several year. Elasticity of demand varies directly with the time period. Demand generally inelastic in the short period. It happens uh, because consumer find it difficult to change their the habit in the their short period. मतलब ऐसे गुड्स जो कि शॉर्ट पीरियड के लिए ही उसके हैं, तो यहाँ पर एक लंबे समय में डिमांड में कई बार चेंज देखने को मिलता है। शॉर्ट पीरियड में तो उसके डिमांड में कोई खास चेंज, अभी प्राइस बढ़ा एकदम से चेंज हो जाए वो ऐसा नहीं होता है। तो इसका शॉर्ट पीरियड रहता है, टाइम पीरियड जिस भी चीज़ का वो उसका इनइलास्टिक रहता है और लॉन्ग पीरियड में इलास्टिक नेचर का हो जाता है। तो बस पाँच पॉइंट ही बता देंगे तो बहुत है। तो आज हमने ये क्वेश्चन करा, अब कल हम इसके बारे में पढ़ेंगे cross elasticity of demand, expenditure method, ये तो परसेंटेज मेथड था आज का, एक्सपेंडिचर मेथड पढ़ेंगे। और उसके बाद हम जो है uh, एक डिमांड कर्व के डिफरेंट पॉइंट पर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज्योमेट्री मेथड जिसे कहते हैं हम, price elasticity of demand के अलग अलग मेथड हैं, परसेंटेज मेथड होता है, इनकम मेथड होता है, एक्सपेंडिचर मेथड होता है, ज्योमेट्री मेथड होता है। तो यहाँ पर हम ज्योमेट्री मेथड को भी पढ़ेंगे कल, तो सारे मेथड खत्म कर देंगे और most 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 important questions भी हम उस पर चर्चा करेंगे। ठीक है जी, thank you, thank you so much. अभी अभी है आपका पचास परसेंट के आसपास बाकी है, बट अब रेगुलर क्लासेस हो गई है ना, तो वो हो जाएगा। आगे चैप्टर आपके थोड़े छोटे चैप्टर हैं, आगे चैप्टर छोटे चैप्टर हैं।